हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शंस। तो देखिए आपके एग्जाम में आते हैं फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन, इनको आज हम डिस्कस करेंगे। और देखिए इनसे पहले मैं आपको रूल बताऊंगी फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन के, और ये करवाने के बाद हम डिस्कस करेंगे जो 2016 से लेकर फेब 2022 यानी कि 2022 तक के सभी फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन को डिस्कस करेंगे। और देखिए इससे आपको पता चल जाएगा कि कौन से फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन आपके मोस्ट इम्पोर्टेंट है, उनको आप अच्छे से समझना और आप सभी को अच्छे से समझना, क्योंकि इन्हीं रूल से आपके जितने भी फोनेटिक्स आएंगे वो सभी आप क्लियर कर पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास साउंड है ये, जिसको हम ई कहते हैं। तो देखिए ये जब साउंड देगी क्या देगी, ए की साउंड देगी। ये अ कैसे होता है, जैसे कि गेट, गेट में होता है गेट और नेट, इनमें जो ई लिखा होता है, ई के लिए हम इसी साउंड को यूज करेंगे, ई को ही। बस इतनी बात आपको यहाँ से याद रखनी है। फॉर एग्जाम्पल देखिए अगर हम इस गेट को चेंज करते हैं फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन में, तो देखिए यहाँ पर क्या है, सबसे पहले हम लिखेंगे, हिंदी में लिखेंगे इसको गेट, तो गेट, गेट बोलते हैं इसको गेट। अब देखिए कैसे करेंगे इसको, सबसे पहले हम लिखेंगे जी। इससे पहले हमें स्लैश लगाना जरूरी है, क्योंकि देखिए बार बार कमेंट करके आप मत पूछिएगा, स्लैश इसमें लगाया जाता है फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन के अंदर। और जो कुछ मैं समझाऊंगी बिल्कुल अच्छे से समझना, बार बार एक ही चीज़ को रिपीट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ग के लिए हमने जी लगाया, स्मॉल सारे जितने भी लेटर्स होते हैं स्मॉल यूज होते हैं इनमें। अब देखिए ग के लिए हमने क्या लगाया, जी का यूज किया जैसे हम करते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या है, साउंड कौन सी है इसमें, ये वाली साउंड है, और इसी साउंड को हम यूज करेंगे, ये लगाएंगे ए के लिए। उसके बाद देखिए गेट के लिए टी लगेगा, यहाँ पर क्या है टी, गेट, क्या है ये गेट। अब उसके बाद देखिए अगर नेट कहते हैं तो एन और फिर यही साउंड और फिर टी, नेट। बिल्कुल इजी होता है, जो भी हमारे ये साउंड होते हैं हम सेम लगाते हैं ई के लिए। उसके बाद देखिए सेकंड है हमारे पास साउंड, ये है हमारा छोटी ई के लिए लगाते हैं हम। जैसे कि देखिए लिड, ये क्या है, लिड लिखा मैंने हिंदी में, तो ल है सबसे पहले, बोलते कैसे है, इलिड नहीं बोलते, इलड नहीं बोलते, इसको हम क्या बोलते हैं, लिड बोलते हैं, क्योंकि हिंदी में इसको लिड लिखते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, लिड के लिए ल आया, तो ल के लिए हमने क्या लिखा, एल लिखा, वो भी स्मॉल लिखने हैं हमें, ऐसे एल लिखा। और फिर हमारे पास छोटी ई है, स्मॉल ई के लिए हम किसका यूज करेंगे, इस साउंड को, तो ये साउंड यूज की हमने स्मॉल ई के लिए। फिर आया ड, ड के लिए हमने स्मॉल डी लिखा और स्लैश लगा देंगे दोनों साइड। अब देखिए आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि हमने ट्रांसक्राइब करते टाइम जो स्ट्रेस क्यों नहीं लगाया। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको रूल समझा रही हूँ। और देखिए वैसे भी क्या करते हैं, जब हम एक साउंड आती है जिस वर्ड के अंदर हमारी, जैसे कि इसमें देखिए सिर्फ एक ही साउंड है ई की, और यहाँ पर स्मॉल ई की साउंड है, तो एक ही साउंड है तो इनमें कोई भी स्ट्रेस नहीं लगता, यानी कि जहाँ पर सिंगल साउंड होगी वहाँ कोई स्ट्रेस नहीं लगेगा। उसके बाद देखिए थर्ड है हमारा साउंड है बड़ी ई का, तो देखिए वन डालकर आई डालते हैं, मान लीजिए आई है, इसके बाद हम जब दो बिंदी लगाते हैं, दो डॉट लगाते हैं, तो ये हमेशा बड़ी बनेगी, चाहे ई की है चाहे ये है आ की है। आ से भी क्या करेंगे, दो डॉट लगाएंगे तो आ बन जाएगा, इसको हम कोलन बोलते हैं वैसे। अब देखिए थर्ड साउंड कौन सी आई, बड़े ई की। तो देखिए यहाँ पर क्या है, फॉर एग्जाम्पल मैं कहती हूँ यहाँ पर स्पीच, तो देखिए ये हमने बनाया है स्पीच का, speech, S P double E C H, जहाँ पर देखिए डबल ई है तो ये क्या हुआ, एक साउंड होती तो आई होता, अगर डबल हो गई है तो ये क्या बन गया, ई। तो यहाँ क्या बोला, स्पीच, ये स्पीच नहीं है, स्पीच कहते तो वो हमारा क्या होता, ये होता। अब ये स्पीच है तो बड़ी ई के लिए हमने क्या लगाया, इसको तो देखिए स प ई, बड़ी ई है यहाँ पर, और च, स्पीच। स के लिए क्या लगाया, स्मॉल एस लगाया, और फिर उसके बाद प लगाया, प, प के बाद हम क्या लगाएंगे, बड़ी ई के लिए ये साउंड लगाई हमने, और फिर है हमारे पास च, च के लिए क्या लगाएंगे, च को कैसे डालते हैं, देखिए साउंड जो हम ये साउंड बनाते हैं, च को ऐसे लिखा जाता है टी डालकर, और ये हमारा एफ के जैसा लग जाता है, तो इसको हम च बोलते हैं। तो ये साउंड लगाएंगे च के लिए, च, तो ये हमारा बना स्पीच। उसके बाद देखिए नेक्स्ट साउंड है हमारी, ये है हमारी ए बोलते हैं जब हम किसी चीज़ को, जैसे कि देखिए एग्जाम्पल देखिए इसका, एक्टिव, एक्टिव, एक्टिव वर्ड लिखते हैं तो देखिए हम इसको एक बार हिंदी में लिखते हैं एक्टिव, एक्टिव, एक्टिव है तो देखिए कैसे इसको बोलेंगे हम और कैसे राइट करेंगे। जो ये ए बोले जाएंगे, देखिए अ नहीं होगा, आपको ये याद रखना है, अ और ए, यानी कि जोर लगाकर ए बोलते हैं हम। जब हम ए बोलते हैं यानी कि एक्टिव के लिए, तब हम किस साउंड का यूज करते हैं, तो हमारी ये साउंड होती है ए के लिए। तो देखिए कैसे बनी है, पहले हमने उल्टा ई बनाया, फिर इसको बीच में से निकाला और ये बन गई हमारी ए साउंड। अ नहीं है ये ए, ए नहीं होगा, इसको हम ए ही लिखते हैं ताकि हमें ये याद रहे। वैसे हिंदी हम हिंदी में लिखते हैं तो हम एक्टिव लिखते हैं, पर यहाँ ये नहीं होगा, यहाँ पर एक्टिव है तो ए ही डाल देंगे हम यहाँ पर। और देखिए कैसे बनाइए, अब इसको जब हम बनाएंगे, ए के लिए हमने सबसे पहले यही साउंड लगाई, स्लैश लगाकर ए, और फिर क, और फिर ट, ए, क, ट, ई। ई के लिए स्मॉल ई लगाएँगे हम। ये है हमारा स्मॉल ई, ये लगाएँगे एक्टिव, ये क्या है? व, एक्टिव। जो भी हमारा लगा हुआ है उसी वी को हम लिखेंगे। कै के लिए क लगाया और ट के लिए ट लगाया और ई के लिए ई, और ये साउंड है जो उसी को उसी में ही बदल देंगे हम। ये होता है एक्टिव। नेक्स्ट देखिए, ये ए साउंड थी, ये हमारी अ, ये क्या है? अ। जब अ बोला जा रहा है अ और जोड़ लगाकर, ये ए नहीं बोला जा रहा। देखिए जब हम बचपन में सीखते थे तो अ अनार नहीं बोलते थे, ए अनार ही सीखे थे। तो ये वाला आए तो आप सोच लेना कि ये वाला है, और अगर अ को जोड़ लगाकर बोलते हैं तो ये साउंड होगा, थ्री जैसा होगा ये वाला साउंड। और जैसे कि हमने अ लिखा है उसके पीछे दो डॉट लगाए हैं, ठीक उसी तरह इसके पीछे भी दो डॉट आ जाएँगे। तो ये हमारा होता है अ साउंड। अब देखिए इसको हम कैसे लिखेंगे। मान लीजिए यहाँ पर हमारे पास एक वर्ड आया, क्या वर्ड हुआ? बर्ड, या फिर यहाँ यहाँ मैंने लिखा है थर्ड। अब थर्ड है जो देखिए कैसे बनाइए, तो देखिए थर्ड, थ ड, थ र और ड, थर्ड। अब देखिए सबसे पहले थ लिखेंगे। थ कैसे लिखते हैं, थ को कैसे लिखा जाता है फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन में? तो देखिए ये हमारा थीटा वाला थ होता है, थीटा बनाया और फिर बीच में लाइन लगा दी, ये थीटा वाला थ। और फिर अ, थ, तो यहाँ पर देखिए क्या आया यहाँ पर, वैसे तो ये आई लिखा था हमने, पर ये हमारा जब हमने जोड़ लगाकर इसको बोला तो ये क्या बोला? थर्ड। थर्ड तो नहीं बोला इसको, हमने बोला है थर्ड। तो थर्ड है जो यहाँ पर क्या लिया हमने, थ और अ के लिए कौन सी साउंड ली, ये थ्री वाली ही साउंड ली हमने। और फिर हमारा क्या है, र। अब देखिए जो ये र बनते हैं हमारे, इनको हम क्या करते हैं, जब भी र हमारा ऐसे आएगा, बीच में आएगा कहीं भी या लास्ट में आएगा, तब हम ज़्यादातर इनको क्या करते हैं, इनको हम साइलेंट कर देते हैं। जहाँ पर साइलेंट र लगा होगा उसको हम शो करेंगे ब्रैकेट के अंदर। तो ये र लगाया और ब्रैकेट में बंद कर दिया इसको, ये दिखाने के लिए कि र था पर ये साइलेंट था। तो ये क्या है, थ र और फिर बचा हमारा ड, ड के लिए ये लगाया और स्लैश बंद। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है, ये है हमारा देखिए सवा, इसको कहते हैं सबा। सबा क्या होता है, ये बिल्कुल ही मामूली जब अ की साउंड देता है, बिल्कुल मामूली, जब जोर लगाकर बोलते हैं तो ये साउंड है, पर अगर मामूली साउंड है तो बिल्कुल, तो हमने सवा लगाया जो ना के बराबर होती है, हाँ या ना एक ही बराबर है, होना ना होना इसका। तो देखिए एग्जाम्पल देखिए, अगर हम यहाँ लिखते हैं अबाउट, तो देखिए क्या लिखा हमने, अबाउट। ज़्यादा हमारे पास जो साउंड है वो किसका आ रहा है, अबाउट।
बाउट का आया है। तो ये अ है बिल्कुल न के बराबर है, तो हमने क्या लगाया? सबा लगाया। तो देखिए जहाँ भी अ साउंड ना के बराबर होगी, चाहे तो वो ओ के लिए हो, चाहे वो अ के लिए हो, किसी के भी लिए जब ए की साउंड होगी और ना के बराबर होगी तो हम यूज करेंगे इस सब्बा का। तो देखिए स्लैश लगाया और ये सब्बा लगाया, उल्टा ई को होता है ये, उल्टे ई को कहते हैं हम सबा। अ और फिर ब, क्योंकि हमने क्या लिखा? ब, ब, फिर है हमारे पास आ उ, आ और उ। अबाउट में क्या आया? आ, आ का डंडा है और उ है। आ और उ को मिलाकर हमारी साउंड बनती है ये आ और ये आ होता है और उ, उ के लिए होता है ये कप होता है, जैसे हम मग पकड़ते हैं, मग जैसा है ये। अ ब, अ ब आ उ और क्या बचा? ट, ट। ऐसे आपको बोलकर ये राइट करने हैं। देखिए आप बिल्कुल आसानी से इनको बना पाओगे अगर आपको ये साउंड याद हो गई। और मुझे पूरा विश्वास है आप पर कि अगर मैं ये साउंड आपको ऐसे करवाती रहूँगी तो आपको देखिए प्रैक्टिस ही हो जाएगी, आप खुद बनाना सीख जाओगे। तो ये है हमारा अबाउट। फिर है हमारे पास ये साउंड। देखिए ये कैसे साउंड है, ऐसे उल्टा वी लगा हुआ है। ये उल्टा वी होता है, ये हम किसके लिए यूज करते हैं? जहाँ पर यू लिखा आता है, यू के लिए हम यूज करते हैं इस साउंड को। इसको भी हम अ ही प्रोनाउंस करते हैं साउंड के रूप में, पर ये क्या होता है, यू की जगह पर लिखा जाता है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, यू की जगह पर ही आता है ज़्यादातर ये। तो देखिए यहाँ पर मान लीजिए मैंने क्या लिखा, रम्मी, रम्मी, रम्मी क्या होता है? R U double M I, rummy, Y होता है रम्मी। अब देखिए यहाँ पर क्या है हमारे पास, यू है इस वर्ड के अंदर, तो इसके लिए हमें साउंड याद रखनी है, ये उल्टे बी वाली साउंड आ जाएगी। र का र रहेगा और म का म। और देखिए चाहिए अब यहाँ पर एक बात समझना आप कि चाहे हमारे पास सिंगल है, चाहे डबल है, ट्रिपल है, कितने भी लेटर को डबल करके ट्रिपल करके दिया जाए, पर यूज कितने होंगे, सिर्फ एक ही यूज होगा। तो यहाँ पर म, र के लिए र, र लिख देते हैं। देखिए स्टार्टिंग में र है इसलिए ये साइलेंट नहीं होगा। तो देखिए स्लैश लगाया, रम्मी के लिए क्या लिखा, र, र लिखा और फिर यू के लिए हमने ये साउंड लगाई अ की, र अ, फिर डबल एम था इसके लिए सिंगल एम लिख दिया म, और फिर वाई के लिए हमने क्या बोला, रमी, ई बोला है तो ये वाला साउंड लगेगा रमी। अब याद रखना है बड़ी ई है जो, ये ज़्यादातर देखिए लास्ट में नहीं आती, ज़्यादातर जब हम यूज करते हैं लास्ट में तो इस ई का करते हैं, इसका भी होता है पर इतना नहीं होता जितना इस ई का होता है। तो ये बना हमारा रमी, आर अ एम और आई, रमी। उसके बाद नेक्स्ट देखिए हमारे पास है ये साउंड, इसको हम बोलते हैं ऊ की साउंड। ये हमारा क्या है देखिए, छोटा यू होता है जो आपका इंग्लिश में, उसी को ऊ कहते हैं और इसके बाद में क्या लग जाते हैं, दो डॉट लग गए, जिससे क्या पता चला कि ये बड़ा ऊ बन चुका है। तो ये बड़े ऊ का काम करता है इस साउंड का। तो देखिए हम यहाँ पर ब्यूटीफुल लिखते हैं, तो ये देखिए क्या लिखा, ब्यूटीफुल। इसको ब्यूटीफुल नहीं बोलते, ये चीज़ हम गलत प्रोनाउंस करते हैं हमेशा। तो ये हमारा होता है ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल। तो देखिए ब्यूटीफुल के लिए क्या होगा, ब्यू ट अ फल, फ ल, ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल। तो ये होती है हमारी साउंड जब हम इसको प्रोनाउंस करते हैं ब्रिटिश में, आईपीए में। अब देखिए यहाँ पर जो ब है, ब के लिए हमने क्या लगाया, स्मॉल बी लगाया स्लैश के बाद ब, और क्या बचा हमारे पास, य और उ। क्या है यहाँ पर, य है। य के लिए हम क्या साउंड यूज करते हैं, जो ये जे होता है इसको यूज करते हैं, ब्यू और फिर ओ की साउंड, ओ की साउंड के लिए ये लगाया ब्यू। ये दोनों मिलाकर ही हम क्या बनाते हैं, यू की साउंड बनाते हैं इंग्लिश में। तो ये क्या है, ब य उ, ब य उ, ब्यू ट, और ये अ है। देखिए अ के लिए जो ना के बराबर है सब्बा लगाया ब्यूट, और फिर फ, और फिर इन दोनों के बीच में देखिए फल, फल, अ साउंड हमारे बीच में यहाँ पर आती है अ, तो ना के बराबर है वो अ, तो ये दिखाने के लिए हमने क्या लगा दिया, ब्रैकेट में लगा दिया ये, क्योंकि यहाँ पर लिखी नहीं गई है पर यहाँ पर है, लिखी नहीं गई है साउंड इनके बीच में अ की, पर यहाँ पर हमें महसूस हुई है, फील हुआ है, फील हुआ है कि हाँ यहाँ पर एक साउंड है, तो ये वाला सबा लगेगा और फिर ल, और फिर ल, और फिर स्लैश लग जाएगा हमारा स्लैश। तो ये हमारा होगा ब्यूटीफुल। तो ब्यूटीफुल को आप याद रखना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट साउंड हमारे पास है ये साउंड, अकेला मग। तो देखिए ये जब आती है इस साउंड को हम कहते हैं स्मॉल ऊ। और देखिए अब देखिए हमारे पास है ये साउंड ऊ की, तो देखिए स्मॉल ऊ होता है, ये आपको याद रखना है स्मॉल ऊ। अब देखिए जब इसको इसके साथ ज के साथ ये मिलाते हैं यू, तो ये हमारी साउंड बनती है दोनों को मिलाकर यू की। अब देखिए हमारे पास इसको मिलाकर हम वर्ड बनाते हैं ब्यूटीफुल। अब ब्यूटीफुल नहीं होता, हम ये ब्यूटीफुल प्रोनाउंस करते हैं, ये क्या होता है ब्यूटीफुल। तो ये क्या होगा ब्यूटीफुल, ये होता है ब्यूटीफुल। ब य उ ट अ ब्यूट फल, ब्यूटीफुल। अब देखिए जब इसको बनाते हैं तो कैसे बनाएंगे, स्लैश लगाया, ब के लिए बी लगाया। कोशिश करनी है आपको ये बनाने में। अब देखिए य है और ऊ है, य ऊ को मिलाकर you sound बनी, यू को ऐसे लिखा जाता है, जे डालते हैं स्मॉल में और फिर यू डाल देते हैं। ये हमारा बना ब्यू, ब्यू ट और ये अ है, ना के बराबर अ बोला जा रहा है तो ये साउंड लगेगी सब्बा की, जो मैंने यहाँ पर करवाई थी सब्बा, ये साउंड थी। उसके बाद फ और फिर हमारे पास है फ ल, फ अ ल, फल, फल। तो बोलने में अ आता है बीच में, तो ये अ है जो ये ना से भी ना के बराबर है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम लिख के दिखाएंगे ब्रैकेट में, साइलेंट है ये बिल्कुल। और फिर हमारे पास बचा ल, ब्यूटीफुल, ये हमारी साउंड बनी ब्यूटीफुल की। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है, अब है हमारे पास ये, ये होता है हमारा ओ साउंड, ओ। जब डबल ओ आते हैं तो हम ये साउंड यूज करते हैं जिसको हम मग कहते हैं, मग। वैसे मग नहीं कहते, देखिए मैं आपको सिर्फ समझा रही हूँ, ये ओ है, ओ की साउंड है ये ओ, बड़ा ओ है, बड़ा ओ कहते हैं इसको, बड़ा ओ। क्योंकि देखिए जब हम यहाँ पर डबल ओ है, मान लीजिए मैंने लिखा टूक, टुक, तो दो ओ की साउंड आई जिसको मिलाकर क्या बना, ऊ बन गया यहाँ पर टुक। और ऐसे ही देखिए और वर्ड देखिए, बुक, लुक, तो जब डबल ओ वाले साउंड आते हैं तो हम यूज करते हैं इस मग का। ये हमारा है बड़ा ओ है बुल, ये कौन सा बुल है, ये वाला ऊन वाला, क्योंकि सर्दियां है तो ये वाला मैंने लिखा है, तो हम इसको बनाते हैं देखिए बुल, ये हमारा है बुल, बुल, अब ऊन होती है बुल। अब देखिए स्लैश लगाया, ब के लिए क्या लगाया हमने, स्मॉल बी, फिर ऊ के लिए क्या लगाया, मग लगा दिया। अब देखिए उसके बाद ल, ल के लिए स्मॉल एल, ये हमारा बन गया बुल। अब देखिए हमारे पास है ये साउंड। अब देखिए इसको कब यूज करते हैं, जब हमारे पास ए और यू लिखा आएगा किसी वर्ड के अंदर, तब हम इस साउंड को यूज करते हैं, ये आपको याद रखना है। ये वैसे होती है हमारी ओ, पर जब ओ लिखा आता है ये, मान लीजिए यहाँ पर गो लिख दिया तो ये ओ होगा अकेला, तब हम क्या करेंगे, अ और उ, ये साउंड यूज होगी, इसके लिए ये साउंड यूज होगी। अ और उ को मिलाकर क्या बना, ओ। अ और उ को मिलाकर क्या बनता है, अगर संधि की है आपने हिंदी में, क्या बनेगा, ये बनेगा स्मॉल ओ। तो ये ओ है जो इस साउंड के लिए यूज होता है। पर जब बात है हमारे पास ए और यू को मिलाकर जब हम क्या बनाते हैं, ओ बनाते हैं। एग्जाम्पल देखिए इसका, यहाँ लिखा है कोट, ये क्या है हमारा coat, C A U G H T, इसको हम क्या बोलते हैं, कोट ही तो बोलते हैं। तो देखिए इस तो देखिए इस कोट को बनाने के लिए हम यूज करेंगे इस साउंड का। तो सबसे पहले देखिए हमने क्या लगाया, स्लैश और फिर क और फिर ये साउंड लगाई, ए और यू के लिए क्या लगाना है हमें, ये साउंड ओ और फिर ट, क्योंकि हिंदी में कैसे लिखा जाएगा? क, ओ, ट, कोट, ये लिखा जाएगा। तो यहाँ पर क्या लगाया? क, ओ ओ के लिए क्या लगाया? जो ए यू था उसके लिए ये साउंड लगाई, फिर बचा ट, तो हम लगा देंगे ट, यहाँ पर आ गया ट, कोट। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, अब है हमारे पास देखिए ये हमारा जो कप होता है, ऐसे ही होता है कप, इसको मैं कप साउंड कहती हूँ, पर होती क्या है ये? ये होता है हमारा स्मॉल ओ। क्या होता है ये हमारा? स्मॉल ओ। अब देखिए एग्जाम्पल इसका, यहाँ पर मैंने लिखा नोट, न ओ ट, नोट। तो इस साउंड के लिए हम यूज करते हैं नोट के लिए, इसका, इस मग का नोट। तो यहाँ पर न, ओ और ट, नोट। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, उसके बाद देखिए हमारे पास है आ साउंड। तो देखिए जब आ साउंड होती है इसको कैसे हम यूज करते हैं, आ, आ। अब देखिए आपने देखा होगा C A L M word होता है जिसको हम बोलते हैं काम। क्या है ये? काम, शांत। तो जब हम इसको लिखते हैं काम, क आ म, काम लिखते हैं इसको हम। तो सबसे पहले देखिए क आया, क, और फिर आ के लिए हम क्या लगाएंगे? ये साउंड लगाएंगे। ये आ आम होता है हमारा हिंदी में, वही है ये आ, और फिर म, काम। ऐसे ही आ जाए पाम। पाम क्या होता है? वृक्ष होता है एक पाम। तो पाम के लिए क्या बनेगा? प आ म, पाम। और यहाँ देखिए मैंने लिखा है एक एग्जाम्पल आपके लिए, ये है हमारा आफ्टर। आफ्टर, आफ्टर के लिए सबसे पहले देखिए हमने लिखा आ फ ट र, आफ्टर। अब देखिए टर, टर, यहाँ पर हम साउंड देखते हैं, मामूली से साउंड है अ की, जिसके लिए हम सब्बा लगा देंगे। र है, र को क्या कर देंगे? साइलेंट कर देंगे, तो ब्रैकेट में कर देंगे, क्योंकि जब लास्ट में आएगा आर हमेशा साइलेंट ही होगा वो। उसके पहले क्या होगा? आ के लिए क्या लगाया? आ, फिर फ के लिए फ, ट, अ, सब्बा लगा दिया। र हमारा साइलेंट इसलिए ब्रैकेट में लगा दिया, ब्रैकेट बंद स्लैश बंद। तो ये हमारा है आफ्टर। उसके बाद देखिए हम चलते हैं हमारी डिप्थोंग पर। इसको हम बोलते हैं मोनोप्थोंग। मोनोप्थोंग क्या होता है? मोनोप्थोंग क्या होता है जिसमें हम सिर्फ एक साउंड, मोनो मीन्स क्या होता है? सिंगल। जब हम सिंगल साउंड यूज करते हैं तो उसको हम मोनोप्थोंग कहते हैं या फिर वोवल कहते हैं इनको। और देखिए जब हम बात करते हैं डिप्थोंग की, जिसको हम डाइप्थोंग भी कहते हैं, डिप्थोंग या डाइप्थोंग, डाइप्थोंग होते हैं जो, इसमें हम डाई से बनता है डबल, डाई का मीनिंग होता है डबल। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, दो साउंड्स यूज करते हैं और दो साउंड्स लगाकर हम एक साउंड बनाते हैं। यानी दो साउंड, मान लीजिए हमने अ और ओ को मिलाया, अ और ये सबा था इसको मिलाया और इसको बनाए तो हमारे क्या बन गया, ओ बन गया। तो ऐसे हम जब सिंगल साउंड्स को बनाकर डबल बनाएंगे तब हम क्या बनाएंगे, डबल साउंड्स यानी कि डिप्थोंग बनाएंगे। अब देखिए ये है हमारे पास डाइप्थोंग। इनमें देखिए साउंड्स, इंपॉर्टेंट साउंड्स कौन कौन सी है। अब देखिए ये हमारा ई था और इसके साथ हमने आई को लिख दिया, ई और आई, इन दोनों को मिलाकर हमने क्या बना दिया, इन दोनों को मिलाकर बना हमारा ए, ए साउंड बनी। ई और आई को मिलाकर क्या बना, ए साउंड बनी। अब देखिए फॉर एग्जाम्पल मैं लिखती हूँ यहाँ पर पे, पे, पे वर्ड आ गया आपके एग्जाम में, तो आप कैसे लिखोगे, सबसे पहले स्लैश लगाया, पी डाला और फिर ए, ये हमारा क्या है, हिंदी में लिखते हैं, फ़ोन पे सुना होगा तो ये हमारा होता है पे। अब पे है तो प लगाया, प, और फिर इसके ऊपर एक मात्रा है ए की, ए के लिए हमने ये साउंड यूज की, ई और आई को मिलाकर ये बना हमारा पे, तो ये हमारा क्या है, पे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट साउंड है हमारे पास अ और उ, अ और उ, ये हम किसके लिए यूज करते हैं, जब हमारा ओ होगा उसके लिए। लास्ट में या मिलेगा आपको एक वर्ड के अंदर लास्ट में, तो ये हमारा होता है ओ साउंड। तो ओ के लिए हम यूज करते हैं इसका अ, सबा क्या होता है, अ होता है जो साइलेंट की तरह होता है, और ये ओ होता है। अ प्लस ओ को जब हम मिलाते हैं, हिंदी के संधि चैप्टर में देखा होगा आपने, अ और उ को मिलाकर क्या बना, ओ बनता है। तो अ और उ को मिलाकर क्या बना दिया, ओ साउंड बना दी। अब देखिए एग्जाम्पल इसका क्या होता है, नो, गो, सो, इन सब में जैसे कि सो है, गो है, नो है, इन सब में क्या मिलती है हमें, ये साउंड मिलती है। तो इसको गो को बनाते हैं, यहाँ पर मैंने लिखा है ग के लिए जी लगाया, फिर अ और ओ, ओ, इस ओ के लिए क्या बनाया, ओ के लिए अ और उ, ये बन गया हमारा ओ स्लैश बंद। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारा, यहाँ पर है ए और आई, ए और आई, ये हमारा जैसे स्मॉल ए होता है बुक्स के अंदर, ए और आई को मिलाकर क्या बना, इन दोनों को मिलाकर ये बना आ ई। इसको तो पढ़ने से ही पता चलता है, ए और आई को मिलाकर बना आ ई, आई वर्ड में बना। अब देखिए आई में जैसे आता है, यहाँ पर वाइड आ गया आपके एग्जाम के अंदर, ये मान लीजिए आप वाइड, क्या आया? वाइड। अब वाइड को जब हम हिंदी में लिखते हैं व, आ, ई और ड, वाइड। अब जो ये व है, ये वाला, अगर डब्लू लिखा है तो हम डब्लू ही लगाएँगे। अगर ये वी वाला वैन वाला आ जाए तो वैन वाला वी ही लगाएँगे, ये आपको याद रखना है। डब्लू है तो डब्लू ही लगाएँगे, स्लैश, ये डब्लू वाला वी लगाया, व, और फिर आ और ई, ये दो साउंड एक साथ बची। जब एक साथ लिखी जाएगी तो ये डिप्थोंग होगा हमेशा। आ और ई को बनाया, आ और ई, और फिर बचा ड, वाइड, ये हमारा है वाइड। उसके बाद देखिए आ ई को बनाकर बनाया हमने इसको। अब है अ और ये हमारा था उ, अ और उ, अ प्लस उ, तो ये हमारा साउंड बना यहाँ पर। यहाँ पर देखिए ओ नहीं बनेगा, आ और उ, ये बना हमारा आओ, आओ साइन, आओ साउंड। तो देखिए इससे हमने, मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिखा हाउस, इसे हमने बनाया भी है यहाँ पर हाउस को। तो देखिए हाउस लिखा, तो यहाँ पर बोलने में देखिए क्या आया, ओ यू. ओ यू को अगर हम ओ प्रोनाउंस करते तो हमें पता है हमें कौन सी साउंड लगानी थी, ये साउंड लगानी थी। अगर हम इसको प्रोनाउंस क्या करते, ओ। सारा चक्कर ही किस चीज़ का है, प्रोनाउंसिएशन का है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। अगर यहाँ पर कोट जैसे आया था वर्ड कोट, यहाँ भी क्या था, ओ और यू था, पर यहाँ पर हमने इसको काउट नहीं बोला था, यहाँ पर क्या बोला था इसको, ओ, कोट बोला था इसको, कोट। पर यहाँ पर देखिए होश तो नहीं है, ये होश, होश तो नहीं है, ये क्या है, हा उस, तो आओ है यहाँ पर। आओ के लिए हमें क्या साउंड लगानी है, आ और ऊ को ये वाली साउंड। अब देखिए इसको बनाते हैं तो क्या बना, ह, ह के लिए क्या लगाया, स्मॉल एच लगाया, फिर आओ के लिए आ और ओ लगा दिया, मग वाला ओ, फिर बचा स, स के लिए ये लगा दिया, तो ये हमारा क्या हुआ, हाउस। नेक्स्ट देखिए उसके बाद ये है हमारा ओ और ई, ये साउंड थी हमारी ओ की थी, जैसे कि हमने कोट में लगाई थी, कोट के अंदर ओ यू के लिए लगाई थी ये साउंड ओ की, तो ये ओ है, और ये हमारा क्या है, स्मॉल ई। इन दोनों को मिलाकर क्या बना, ओ ई, ओ ई, ओ ई बना। जब आपके वर्ड के अंदर ओ ई साउंड आएगी तब हमें ये यूज करना है। अब एग्जाम्पल देखिए इसका, इसका एग्जाम्पल है टॉय। अब देखिए बॉय, जब हम इनको बोलते हैं तो बॉय, टॉय ये बोलते हैं, जो कि रॉन्ग है। अगर हम इसका फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन करते हैं तब हमें पता चलता है कि इनको हम बॉय या टॉय नहीं बोलते, इनको बोलते हैं टॉय और बॉय को बोलते हैं बॉय। अब ये मत कहना लड़की बना दिया लड़के का, तो देखिए ये क्या होता है बॉय। तो बॉय के लिए हम क्या लगाएंगे, ये साउंड लगाएंगे ओ और ई का। अब क्या लगाया हमने, इस बी लगा दिया और ओ और ई, बॉय, ब ओई, बॉय, ये बना। उसके बाद देखिए टोई तो आपका आया हुआ है एग्जाम में वैसे भी। अब देखिए इसके बाद है हमारे पास ई और अ, ई अ, ई अ। जब ये हमें बोला जाएगा, ये हमारा अ है, आपको पता है सबा क्या है, अ है, ये हमारा ई है, तो ये हमारा क्या है, ई अ। जब ई अ साउंड आएगी, क्या साउंड आएगी, ई अ, तब हम इन इसका यूज करेंगे। तो देखिए बोलने से भी आपको याद आ जाएगा एग्जाम में कि हमें क्या लिखना है। अब देखिए ई है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ हमने लिखा है here, here, come here, क्या होता है, कम here, here means यहाँ। अब देखिए हियर है, इसको हेयर नहीं बोलते, कम हेयर नहीं कहते, कम here, कम ही य र, हियर. अब देखिए कम ही अ र, कम here. अब देखिए ह के लिए क्या लगाया, एच लगाया स्लैश डाल के। फिर ई और अ है हमारे पास, ई और अ। अब ये मत कहना ही पहले लगाया, जैसे हम इनको बोलते हैं वैसे ही हम लिखते हैं। ह ई अ र, हियर, ह ई अ और र। अब ये र लास्ट में है तो इसलिए हम इसको क्या कर देंगे, साइलेंट। साइलेंट के लिए दिखाने के लिए इनको ब्रैकेट में लिख देते हैं और ब्रैकेट ये बंद हो जाता है स्लैश। तो ये हमारी साउंड्स हैं। अब देखिए एक और जो साउंड बची है, दो है हमारे पास। ये है हमारी ओ साउंड, ये क्या था, ओ, और ये है अ, ये है ओ साउंड, उ अ। उ अ के लिए देखिए जैसे कि ये हमारा है, जिसको हम देखिए क्या बोलते हैं, इसको हम टूर बोलते हैं, पर ये टूर नहीं हो, पर ये टूर नहीं होता, ये होता है टूअर, टूअर ये होता है। ऐसे ही अगर बात करें तो पी यू आर ई, ये क्या है, प्योर नहीं होता, ये क्या होता है, पुअर, प्योर, प्योर, क्या है ये, प्योर, ऐसे। अब देखिए इनको जब हम चेंज करते हैं तो कैसे, ऊ और अ, उ, तो टूअर वर्ड आया तो आप कैसे करोगे इसको, टूअर, टूअर। अब देखिए ट, ट के लिए क्या लगाया, स्मॉल टी, फिर उ, उ अ, उ और अ, टू अ। र बचा है, र को साइलेंट कर देंगे क्योंकि लास्ट में है ये। उसके बाद देखिए ये लास्ट है हमारा, ये है हमारा ई अ, ई, क्योंकि ई को हम ई के लिए ही यूज करते हैं, ई और अ, ये हमारा ई अ। फॉर एग्जाम्पल देखिए हमारा आया ईयर के अंदर, ई अ र, क्या होता है, ईयर, कान, ई अर। तो यहाँ लिखा है मैंने, सबसे पहले हमने लगाया ई अ, ई अ, ये साउंड लगा दी ई अ। र था, इसको हमने कर दिया ब्रैकेट में क्योंकि र क्या होता है, साइलेंट होता है, तो ये हमारा बना ई अ। अब देखिए अब हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन पेपर्स को।
तो अब देखिए हमारे पास है फर्स्ट, ये हमारा कौन सा पेपर है? ये हमारा है फेब 2022 का, के यू के यूनिवर्सिटी का, के यू के यूनिवर्सिटी का है जो फेब 2022 का। इसमें सबसे पहले क्या दिया है, transcribe any five, five marks के आपके ये आते हैं। कोई भी फाइव आप करके आना जो आपको ईजी लगे। तो देखिए ईजी ही आते हैं एग्जाम में आपके। Transcribe any five of the given words, जो आपको वर्ड्स दिए गए हैं इनमें से फाइव करने हैं। And also mark primary stress, आपको मैं Primary Stress भी बताऊंगी कि कहाँ लगाना है। अब देखिए Primary Stress के लिए वैसे आप क्या कर लेना, एक हमारी वीडियो है जिसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगी, उसको कर लेना आप, स्ट्रेस रूल्स की है जो। तो देखिए इनको करते हैं हम। सबसे पहले हमारे पास एक्सपेंसिव, तो इसको हम कैसे लिखते हैं, एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव। अब जब हम इसको बनाते हैं एक्सपेंसिव को, ई है सबसे पहले हमारे पास क्या है, ये ई है। ई के लिए देखिए सबसे पहले हमने स्लैश लगाया, ई के लिए ई साउंड को लगाया। फिर है क और स, एक्स से क्या बना, क और स, क के लिए क और स के लिए स, एक्स। फिर बचा प, प के लिए हमने लगाई प। फिर हमारे पास है ई की साउंड एक्सपेंसिव, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास क्या है, देखिए क्या लिखा हुआ है, ई लिखा है, तो ई को ई बनाएंगे। फिर है न, न के लिए न, स के लिए स, फिर बचा छोटा ई है सी, और फिर व, व के लिए कौन सा वी है ये देखना है हमें, ये वाला वी है तो यही वाला लगेगा। अ की कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि एक्सपेंसिव बोला है, व तक ही ये खत्म हो चुका है, तो ये हमारा बना एक्सपेंसिव वर्ड। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, ये है हमारा कंफर्ट, कंफर्ट। अब देखिए हिंदी में लिखते हैं इसको कंफर्ट, कंफर्ट। अब देखिए सब सबसे स्टार्टिंग में है क, क के लिए हमने स्लैश लगा के क्या लिखा, क। और फिर हमारे पास क्या है, यहाँ पर ओ साउंड है, पर यहाँ पर देखिए मामूली सी दे रहा है ये साउंड हमें, जो हमारी यू की साउंड होती है वही यहाँ पर लगी है कंफर्ट। तो कम लिखेंगे जब हम, तब हम देखिए यहाँ पर ओ की साउंड तो नहीं डालेंगे क्योंकि अ है, तो अब हम कैसे लिखेंगे इसको, इसी साउंड में लिखेंगे क अ म, कम। तो इसी तरह से कंफर्ट होगा तो इसमें क्या है, क के लिए ये लगाई और अ के लिए ये लगाई, फिर हमारे पास है म, म के लिए ये लगाई, फिर आया फ, फ के लिए स्मॉल एफ लगाया, फिर आता है र, कंफर्ट। अब इन दोनों के बीच में हमें फर्ट अ भी सुनाई दिया है। अब जब भी क्या होगा, ये होंगे वर्ड, इनके बीच में एक सुनाई देता है फर्ट के बीच में, तो फ अ, अ के लिए सबा लगा दिया, मामूली सी साउंड है। बचा र, र के लिए हम क्या करेंगे, र के लिए लगाएंगे हम साइलेंस र ब्रैकेट के अंदर, फिर बचा ट, ट के लिए ये लगा देंगे। ये हमारा है कंफर्ट। अब देखिए यहाँ पर जो हमारा क्या लगेगा, Primary stress. जो एक्सपेंसिव था वहाँ पर आई और के आया था, तो फिर आया था स, तो यहाँ पर स से पहले लगेगा। तो देखिए एक्सपेंसिव, तो एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव है जो इससे पहले स से पहले यहाँ Primary Stress लगेगा। कंफर्ट में कहाँ आएगा, स्टार्टिंग में आएगा हमारा Primary Stress. क्यों आएगा, तो देखिए यहाँ पर साउंड कितनी है, ज़्यादातर हमें क्या ध्यान रखना है कि जिसके पास साउंड होगी उसी के पास ये लगेगा। और फ के बाद तो ये मामूली साउंड है, यहाँ तो लगेगा नहीं, और साउंड कोई है नहीं हमारे पास, तो ये अ की है, तो इससे पहले ही हम क्या करेंगे, क्या लगा देंगे, Primary Stress. उसके बाद देखिए नेक्स्ट, फिर है हमारे पास क्या वर्ड है हमारा, एनवलॉप। क्या है ये, एनवलॉप, और साथ में स लगा है एनवलॉप्स, तो क्या हुआ ये एनवलॉप्स, एन व ल व ल ओ प स, एनवलॉप्स। अब देखिए सबसे पहले क्या है, ई वाला साउंड है यहाँ पर, ई है तो क्या लगाएंगे, स्लैश लगाकर ई के लिए स्मॉल ई, और फिर न है, न के लिए न लगा देंगे। फिर है हमारे पास व ई एन व ई एन और वी लगा दिया। अब ये बचा है हमारे पास, इसके लिए क्या करेंगे, एन व अ की साउंड जब ये दे रहा है तो देखिए यहाँ पर ये ई ई नहीं रहा, ये साउंड क्या बन गया है, सबा बन चुका है, तो इसको उल्टा कर देंगे, सबा बना देंगे। ई से क्या बन गया, एनव लोप, एनवलोप ये बना। तो अ की साउंड है तो ये बन जाएगा हमारा सबा। फिर है ल और फिर है ओ, ओ के लिए क्या बनाएंगे, अ और ऊ को मिलाकर अ ओ बनाना है अपने को, क्या बनाना है, अ, अ के लिए क्या बनाया, सबा और ओ, ओ ओ बन गया ये, तो ये साउंड लगाएंगे अ ओ। फिर है हमारे पास प, प के लिए क्या लगाया, स्मॉल पी लगाया। फिर बचा हमारे पास स, एनवलप्स, ये बना। अब यहाँ पर हमारा साउंड कहाँ लगेगा, ये तो हमारी देखिए साउंड मामूली साउंड है सबा की, सबा पे नहीं लगता, तो यहाँ क्या बचा हमारे पास, ई ही ये साउंड बचती है, तो यहाँ पर ही हम क्या करेंगे, Primary Stress लगा देंगे। उसके बाद देखिए, उसके बाद है सिंगर। सिंगर देखिए बहुत इजी वर्ड है, सिंगर। सिंगर को बनाते हैं स्लैश स ई, फिर न और ग, ये एक साथ आते हैं हमेशा, तो स्मॉल एन है और इसी के साथ ग बनाना है तो जी का ये बना देंगे। कैसे बनता है ये, न और ग, जैसे कि सिंग में होता है, न और ग एक साथ यूज होते हैं, तो सिंग फिर क्या बचा हमारे पास? अर। यहाँ पर क्या बचा? अर। सिंगर, सिंगर। तो बोलने में अ आया। अ कौन सा है ये? ये हमारा वही बेचारा मामूली सा सबा है। सिंग र, र लास्ट में है तो इसको बेचारे को साइलेंट कर देंगे। तो ये हुआ सिंगर। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, डिस्काउंट। डिस काउंट, डिस्काउंट। इसको बनाते हैं स्लैश ड ई स्मॉल ई, फिर स डिस, फिर क के लिए के लग जाएगा, आ और उ, यहाँ पर आ और उ बचा, आ और उ, ये तो हमने क्या बनाया? आ और उ, डिस्काउंट न और फिर ट, डिस्काउंट। अब डिस्काउंट में कहाँ लगाएंगे? अब देखिए हमारे पास क्या है, डिस्काउंट यहाँ लगेगा डिस पे, तो ये हमारी साउंड लगेगी। Primary Stress आप कर लेना। उसके बाद देखिए फादर, फादर, तो यहाँ पर देखिए फा, फ आ द र, फादर है। तो इसको देखिए कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हमने क्या लगाया, स्लैश फ आ, हम बड़ा वाला ये लग जाएगा फ आ, फिर द है, द से क्या, द कैसे लिखते हैं, सबा होता है, इसको यहाँ से कट कर देते हैं, ये हमारा होता है द। तो ये क्या बचा, द, और फिर हमारे पास क्या है, दर। यहाँ पर क्या है, लास्ट में हमेशा क्या सबा आता है बीच में, तो यहाँ पर सबा आ गया बीच में। फिर र था, र को क्या कर दिया हमने, साइलेंट कर दिया, ये बना हमारा फादर। उसके बाद आ जाता है नेक्स्ट हमारा जो Question Paper है ये कंप्लीट है हमारा। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट पर 2021 पर। तो देखिए, तो ये है हमारा 2021 का, इसको सॉल्व करते हैं अब। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास है वर्ड कंपाउंड। कंपाउंड को कैसे बनाएंगे, क म प आ उ न ड, कंपाउंड, कंपाउंड। अब कम, कंपाउंड को देखिए, क, फिर उसके बाद अ। अब देखिए हमारे पास वर्ड है कंपाउंड, इसको कंपाउंड नहीं बोलते, हम रॉन्ग बोलते हैं, ये होता है कॉम, कॉम पाउंड, कंपाउंड, ये होता है कंपाउंड। तो यहाँ पर स्लैश क ओ बचा, ओ के लिए क्या लगाएंगे, लगाएंगे ये हमारा ओ है, कॉम, कॉम बना कॉम, और फिर पाउंड के लिए प, फिर आ ओ, ये साउंड है हमारे पास, आ और ओ, कंपाउंड, ये बन गया कंपाउंड। अब देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग में आ जाएगा। उसके बाद देखिए उसके बाद है हमारे पास इंसल्ट, इन सल्ट, इंसल्ट। इसको देखिए स्लैश ई न स। अब यहाँ पर क्या है हमारे पास इंसल्ट में अ की देखनी है साउंड, यू लगा है तो ये आ ये आ जाएगा इन स ल ट, इंसल्ट। अब इंसल्ट में स्टार्टिंग में लग जाएगा। उसके बाद देखिए हमारे पास है ऑब्जेक्ट, ये क्या है? ऑब्जेक्ट, ओ ब ज ऑब्जेक्ट। स्लैश ओ के लिए क्या लगाया हमने? ओ की साउंड लगाई, यही वाली जो हमने कंपाउंड में लगाई थी। तो ओ कप बना देते हैं, ये उल्टा कप। ओ ब ज, ज के लिए देखिए जब जेक्ट, ज की साउंड देगा ये डी और ये जेड लगाया जाता है, डी थ्री वाली साउंड, इसको ज बोलते हैं हम। तो ये क्या हो जाएगा? डी और ये साउंड, इसको हम ज बोलते हैं। ओ ज एक्ट। अब यहाँ पर क्या था? ऑब्जेक्ट, ई की साउंड आएगी यहाँ पर, ऑब्जेक्ट ई और फिर क ट बचा, क और ट, क ट, ऑब्जेक्ट। अब देखिए यहाँ पर सब क्यों नहीं लगाया क और ट के बीच? ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट एक साथ ये बोला जा रहा है, यहाँ पर कोई साउंड नहीं बनती। ऑब्जेक्ट, क और ट एक साथ ही है तो यहाँ पर हमने सब्बा नहीं लगाया। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है, क्या है हमारे पास? पुलिस। पुलिस इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये आप अच्छे से देखना। तो इसको पुलिस नहीं बोलते, ये होती है हमारी पुलिस। क्या होती है ये? पुलिस, पुलिस। पुलिस के लिए देखिए स्टार्टिंग में सबा, ये देखिए आपको अच्छे से याद रखनी है, ये पुलिस कहते हैं इसको। सबा लगाया, फिर प, प के बाद क्या बचा हमारे पास? अ, अ मामूली सा है तो सबा लग जाएगा। प, प ल ई, ई है तो ये बड़ा ई है, बड़े ई के लिए डॉट वाला ई लगेगा, फिर स। ये क्या है? पुलिस। पुलिस मोस्ट इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में ये आ भी सकता है, तो ये आपको याद रखना है। इसमें Primary Stress कहाँ आएगा? सबे पर तो आएगा नहीं, तो हम ल के ऊपर लगाएंगे इसके लिए, क्योंकि इस साउंड के लिए ल के ऊपर स्ट्रेस लगा है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, इसके बाद है हमारे पास विलेज। ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, काफ़ी बार आ चुका है ये। विलेज है, ये विलेज नहीं होता, आपने सुना हो तो मैं हमेशा इसको विलेज बोलती हूँ, तो ये याद रखना है आपको, विलेज, विलेज। अब देखिए विलेज में क्या करते हैं, स्लैश वी ई ल और फिर है ई और फिर ज, ज है तो डी थ्री वाली साउंड विलेज। और यहाँ पर स्लैश क्या लगेगा? स्टार्टिंग, यहाँ पर Primary Stress स्टार्टिंग में लगेगा। उसके बाद है हमारे पास परमिट, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये तीनों वर्ड आ चुके हैं, दो तीन बार आ चुके हैं ये, ये आपको याद रखने हैं। परमिट, अब देखिए परमिट वर्ड है जो, इसको कैसे बनाएंगे? परमिट, परमिट। तो देखिए रै का तो बेचारे का बहुत कम रोल होता है, इसको हम साइलेंट करके बेचारे को कहाँ फेंक देते हैं हमेशा, ब्रैकेट में। तो परमिट है, स्लैश लगाया, प लगाया, प प और र को डाल देते हैं इसकी जगह पर साइलेंट में। प अ र, र पर, पर, तो पर, अ की साउंड बीच में आती है बोलते हैं तो, तो यहाँ पर हम सबा लगा देंगे। प अ र पर, मिट, म ई और ट, परमिट। परमिट में कहाँ पर आएगा हमारा, तो देखिए ये तो सब्बा था और ये क्या था, साइलेंट आर था, तो म के ऊपर आ जाएगा इस साउंड के लिए, क्योंकि देखिए साउंड से पहले का जो भी हमारा ये लेटर होता है कॉन्सोनेंट लेटर, उस पर ही हम क्या लगाते हैं, स्ट्रेस, ये याद रखना है आपको। तो यहाँ हमने लगा दिया। उसके बाद देखिए नेक्स्ट अगले पर चलते हैं, अगले पेपर के ऊपर। अब देखिए ये है हमारा दिसंबर 2019 का पेपर है ये हमारा, इसको करते हैं। तो देखिए स्टार्टिंग में जो हमारे पास वर्ड है होम, होम का मैं आपको बता चुकी हूँ कि हमें कैसे करना है। ह अ ओ, तो गो में तो कौन सा था, अ और ओ, यही था। तो होम, ह अ ओ, ह अ ओ, ग अ ओ, गो। जब गो लिखते हैं तो ग अ ओ, गो, ऐसे। तो होम है तो ह अ ओ, होम, ह अ ओ म, होम। अब देखिए ह के लिए स्लैश लगाया, ह अ, वही वाली साउंड है जो हम गो में लगाते हैं, अ उ म, होम, ये। अब देखिए उसके बाद है नेक्स्ट, डायरेक्टर भी इसको बोल देते हैं और डायरेक्टर भी बोल देते हैं, दोनों ही हमारे करेक्ट हैं। हम डायरेक्टर से बनाते हैं इसको, डायरेक्टर, ट्रैक्टर नहीं है ये, डायरेक्टर है। अब देखिए स्लैश ड, डायरेक्टर, ड अ र, र को साइलेंट बेचारे को नहीं, इसको साइलेंट नहीं करेंगे अब, क्योंकि देखिए साइलेंट नहीं जाएगा, ये डायरेक्टर है, ये र की यहाँ पर स्ट्रोंग है साउंड, डायरेक्टर बल्कि स्ट्रोंग है यहाँ पर डायरेक्टर में, जैसे ट्रैक्टर में होता है र की साउंड आती है, तो ये डायरेक्टर है तो र की साउंड यहाँ पर स्ट्रोंग है तो हम र को लगाएंगे, र यहाँ साइलेंट नहीं करेंगे डायरेक्टर में, ड अ र और फिर क्या लगाएंगे इसके बाद, ए ई का ई लगाएंगे, यहाँ पर क्या है आर के बाद ई है तो ई लगाएंगे, और फिर क ट र, क ट और फिर हमारे पास है लास्ट में र, लास्ट में र है तो इसको साइलेंट कर देंगे, इसके बेचारे की अब ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट, पर एक चीज़ यहाँ पर हम भूल चुके हैं अभी भी, याद करो उसको। तो ये ट और र के बीच में क्या है हमारे पास, सबा है, तो यहाँ पर ट के बाद सबा लगेगा, क्योंकि आर को साइलेंट किया है तो इसको तो जगह देनी पड़ेगी। तो डायरेक्टर, तो इसमें हम जो स्ट्रेस लगाएंगे वो भी र पर ही लगाएंगे, तो ये आपको याद रखना है। यहाँ तो क्या था, सबा है, लगेगा नहीं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, स्ट्रेस लगाएंगे। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए ये है हमारा आर्किटेक्ट, आर्किटेक्ट, आर की टेक्ट, आर्किटेक्ट, आ फिर र है। अब देखिए र का कोई रोल नहीं है बेचारे का, आर्किटेक्ट इसको बोला जाता है, र साइलेंट होता है, र क्या हुआ, साइलेंट, ब्रैकेट में जाएगा ये। फिर क, फिर ई, आर की, और फिर हमारे पास क्या है, टेक्ट, टी, टेक्ट में ई है तो ई का ई लगेगा, फिर क और ट, क और क और ट, आर्किटेक्ट। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास, ये हमारे क्या होता है, फोटोग्राफ। क्या है ये, फो, फ अ ओ, फो ट ग्राफ, फोटोग्राफ, फोटोग्राफ। अब देखिए फ के लिए फ, अ और ओ के लिए गो वाली साउंड वही लगेगी हमारी, क्या आ जाएगा, अ और ओ, फो ट। अब देखिए ट और ग के बीच में ट ग्राफ, ट ग्राफ, ट सबा है यहाँ पर, ट, फिर है ग्राफ, ग्राफ के लिए जी, फिर र, ग्राफ में र साइलेंट नहीं होता, फिर आ और फिर फ, फोटोग्राफ। नेक्स्ट देखिए पास कबर्ड, तो देखिए कबर्ड इसको बोलते हैं हम कपबोर्ड नहीं बोलते, ये होता है कबर्ड। तो कबर्ड के लिए हम क्या बनाएंगे, स्लैश क, फिर हमारे पास क्या है, देखिए यू लगा है तो साउंड कौन सी आएगी, ये। फिर है पी साइलेंट है, पी का कोई रोल नहीं है, इसको ब्रैकेट में भी हम नहीं लिखते हैं। फिर हमारा आ जाएगा ब और फिर यहाँ पर वर्ड, तो ये साइलेंट साउंड है हमारी सब्बे की, तो सब्बा लगाया यहाँ पर। फिर र और ड है, र को साइलेंट कर देंगे, कबर्ड है ये हमारा, र साइलेंट हो जाएगा, फिर ड, कबर्ड। अब देखिए हमारा जो स्ट्रेस है वो कहाँ लगेगा, यहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ हमारा सब्बा है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारे पास, ये है गैजेट। गैजेट नहीं बोलते इसको, इसको बोलते हैं गैजेट। गैजेट। सबसे पहले स्लैश, गै के लिए जी लगाया, गै। अब ए बोला है हमने, बच्चों वाला ए जो हम बचपन में बोलते थे, तो ए गै जिट। ज के लिए डी और थ्री वाली साउंड ज के लिए आ गई है ज, और फिर ई और फिर फिर आ गया ट, गैजेट। अब गैजेट में कहाँ लगेगा? यहाँ लगेगा हमारा साउंड। अब देखिए उसके बाद स्ट्रेस वहाँ लगा था और ये है हमारा ऑगस्ट। अगस्त नहीं बोलते इसको, इंग्लिश में बोलते हैं ऑगस्ट, ओ ओ गस्ट। अब देखिए अ ओ नहीं है यहाँ पर, ये चीज़ याद रखनी है आपको। तो ये है हमारा ओ, ओ, ओ डायरेक्ट ओ की साउंड है, इसमें हमें कुछ डबल साउंड लेने की ज़रूरत नहीं है। ओ ग, फिर है हमारा देखिए यू है यहाँ, तो ये साउंड आ जाएगी, फिर स और ट, ऑगस्ट। स्लैश कहाँ आएगा? ग पर आएगा, क्योंकि इससे पहले हमारा वोवल के ऊपर लगेगा नहीं, यहाँ आ जाएगा जी के ऊपर। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारा, ये क्या है? पेट्रोल। पेट्रोल नहीं होता, पेट्रोल। तो ये क्या है? पेट्रोल। पेट्रोल को बनाते हैं प ई के लिए ई का साउंड, ट और र है जो वो लगेगा यहाँ पर पेट्रोल, क्योंकि इसके बाद की साउंड कौन सी है? सब्बे की साउंड है, जहाँ पर ओ ना के बराबर है तो सब्बा, पेट र अ ल, पेट्रोल, ये साउंड होगी हमारी। स्ट्रेस प पर आएगा क्योंकि यहाँ सब्बा है। उसके पहले देखिए, उसके बाद देखिए हमारा वर्ड है यहाँ लास्ट करियर। क्या है ये? करियर। करियर, क र ई आर, कैरियर नहीं होता, ये करियर होता है। कई लोग इसको कैरियर बोल देते हैं। तो देखिए स्लैश क अ फिर र, अब देखिए बोलने में र आया है यहाँ पर, लास्ट का साइलेंट होगा तो ये साइलेंट नहीं होगा। क अ र ई अ ई ई साउंड आई है यहाँ पर, क्योंकि देखिए र के बाद ई है और यहाँ ए है, ई ई और अ आर साइलेंट हो जाएगा, स्लैश बंद। करियर, क्या हुआ ये? करियर। अब र के ऊपर आएगा यहाँ, क्योंकि यहाँ स्लैश, यहाँ सबा था। अब देखिए नेक्स्ट Question Paper पर चलते हैं हम। अब देखिए ये है हमारा 2018, नवंबर 2018 का Question Paper है। इसको सॉल्व करवाती हूँ मैं। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास परमिट, ये वर्ड हमारा I think आ चुका है, तो इसको हम नहीं करेंगे, आप इसको खुद बनाना। उसके बाद है ये हमारा वर्ड है, इसको हम बोलते हैं रिकॉर्ड, रिकॉर्ड। तो क्या है ये? रिकॉर्ड, रिकॉर्ड। अब देखिए आर है, र आ गया, स्टार्टिंग में है तो ये साइलेंट नहीं होगा। फिर है हमारे पास ई लगा हुआ है आर के बाद, आर के बाद क्या है ये ई लगा हुआ है, तो यहाँ पर ई ही लगाएंगे। क के लिए क लगाया। फिर है हमारे पास ओ साउंड, ओ साउंड के लिए हमें क्या यूज करना है, ओ यूज करना है। फिर हमारे पास आर है, आर कैसा है, आर है हमारा साइलेंट, क्योंकि एक बार आर आ चुका है, दूसरा आर साइलेंट। फिर है हमारे पास क्या बचा, ड, ड के लिए ये लगा दिया रिकॉर्ड, क्या है ये हमारा रिकॉर्ड, तो रिकॉर्ड में स्टार्टिंग में ही आ जाएगा हमारा, क्या आ जाएगा, स्ट्रेस। उसके बाद देखिए नेक्स्ट वर्ड है, रिकॉर्ड के बाद है हमारा एड्रेस। ये देखिए एड्रेस नहीं होता, हम इसको गलत प्रोनाउंस करते हैं, ये होता है एड्रेस, एड्रेस। तो अब देखिए एड्रेस है, स्टार्टिंग में अ है तो सबा हमारा, क्योंकि मामूली सा अ है, एड्रेस। ड पर ज़्यादा फोकस है तो हम ड पर चलेंगे, अड रेस, र पर भी है तो र आ जाएगा यहाँ पर। उसके बाद ई है, यहाँ पर क्या है ई, ई का ई लगाया, डबल हो चाहे सिंगल हो, कितने भी हो हम एक ही लगाते हैं। ये हमारा है एड्रेस। अब देखिए जो हमारा स्ट्रेस आएगा वो कहाँ जाएगा, ड पर, क्योंकि हमारे पास साउंड यहाँ सभी की है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है कंफर्ट, ये भी हम कर चुके हैं। अब है डेजर्ट, ये इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में। डेजर्ट को करेंगे तो क्या बनेगा ये, स्टार्टिंग में देखिए अब हम बोलकर करते हैं ड, और फिर डी के बाद ई है तो ई का ई ही लगेगा। फिर ये जो एस है इसको हमने डेजर्ट नहीं बोला है, ये हमारा डेजर्ट, तो डेजर्ट को हमने क्या बोला, ज की साउंड है तो एस की जगह हम क्या लगाएंगे, जेड लगाएंगे, क्योंकि ज बन गया है। एस से जब ज की साउंड आई एस से तब हम जेड का यूज करते हैं, तो क्या लग गया, जेड लग गया। और फिर, फिर हमारे पास जो ई है ये हमारा मामूली सा यूज हुआ है, डेजर्ट नहीं है, ये डेजर्ट है तो अ की साउंड है तो सब्बा लग जाएगा। दूसरी बार ई आया है तो ज़्यादातर हम सब्बा लगा देते हैं, ये भी आप याद रख लेना। फिर आर है जो साइलेंट जाएगा हमारा, फिर बचा ट, डेजर्ट। अब इसके देखिए स्ट्रेस लगेगा डी पर, क्योंकि यहाँ सब्बा है, यहाँ नहीं लगेगा डेजर्ट। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारे पास एक्सक्यूज़, एक्सक्यूज़, तो एक्सक्यूज है, ई का क्या लगा, ई लगा। एक्स के लिए क और स है तो क और स लग गया एक्स। फिर है हमारे पास क्यूज, क्यूज के लिए क, फिर यू और फिर एस को हमने क्या बोला है? एस को हमने बोला जेड। एक्सक्यूज है, ज को जेड में लिखेंगे तो एक्स क यू और ज, एक्सक्यूज। एक्सक्यूज में कहाँ लगेगा हमारा? स्टार्टिंग में ही लग जाएगा ई पर। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास, ये क्या है हमारे पास? इम्पोर्टेंट है, ये आपको याद रखना है और ये कर भी चुके हैं हम एनवलप्स में। उसके बाद देखिए हमारे पास है नेक्स्ट क्या बचा? विलेज। ये भी हम कर चुके हैं, इम्पोर्टेंट है। इसका मतलब क्या हुआ? बार बार आ रही है जो वर्ड, ये हमारे इम्पोर्टेंट है, ये हमें याद करने हैं अच्छे से। नेक्स्ट पर चलते हैं। अब देखिए ये हमारे पास है 2016 का, 2016 का। अब ये लास्ट है। अब देखिए स्ट्रीट है हमारे पास, क्या है हमारे पास? स्ट्रीट। स्ट्रीट को कैसे लिखेंगे? स ट, फिर र है हमारे पास, र लिखेंगे और फिर आ जाएगा ई। ई कौन सा है? बड़ा ई, बड़ा ई। फिर बचा ट, स्ट्रीट। फिर है सिंगर, इसको हम कर चुके हैं, यानी कि ये मोस्ट इम्पोर्टेंट में आ गया है। फिर है साइलेंट, ये क्या है? साइलेंट, साइलेंट नहीं होता, साइलेंट। अब देखिए साइलेंट है तो स आई, साई है ना, साई, तो आ और ई, ये साउंड लगेगी आ और ई, साई। फिर ल, फिर अंट, हमने एंट नहीं बोला, ये एंट नहीं है, इंट नहीं है, साइलेंट नहीं है, साइलेंट है। तो अ के लिए हमने क्या लगाया? ई को उल्टा कर देंगे, सबा, और फिर न और फिर ट, तो ये हमारा क्या है? साइलेंट। अब साइलेंट में कहाँ स्ट्रेस आएगा? स्टार्टिंग में, क्योंकि यहाँ पर सबा है। अब देखिए उसके बाद अब है हमारे पास वर्ल्ड। अब देखिए हमने एक वर्ड किया था अभी जिसमें हमने इस साउंड का यूज किया था, अगर आपको याद हो स्टार्टिंग में। तो सबसे पहले डब्लू है तो डब्लू का डब्लू लग जाएगा। फिर वर्ल्ड, वर्ल्ड, तो अ के लिए हमने जब हमने स्ट्रेस देकर अ बोला है, वर्ल्ड, बर्ड, थर्ड किया था हमने यहाँ पर, थर्ड वर्ड किया था, तो इसमें हमने देखो कैसे बोला था, थर्ड, तो अ पर जोर दिया था। तो यहाँ पर बर्ड, तो बर्ड में हम अ पर जोर दे, देकर बोल रहे हैं, तो व अ, अ के लिए ये साउंड यूज होगी। फिर हमारे पास है वर्ल्ड में आर भी है, तो आर को लिखेंगे। अब देखिए आर कैसा है, साइलेंट जाएगा, आर, आर आएगा यहाँ पर, के लिख दिया है मैंने गलती से, आर साइलेंट, वर्ल्ड, फिर ल और फिर ड, ये वर्ल्ड है। उसके बाद देखिए, अब देखिए मैं क्योंकि यहाँ पर हमारा ख़त्म होने वाला है तो मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ, जहाँ पर सिंगल साउंड होगी वहाँ कभी स्ट्रेस यूज नहीं होते हैं। अब देखिए इसमें एक ही साउंड है, तो यहाँ पर स्ट्रेस यूज नहीं होगा। स्टार्टिंग में हमने नोट किया है, कोट किया है, ये बनाया था हमने कोट, तो ऐसे ऐसे वर्ड जब बनाए थे तो इनमें भी स्ट्रेस कभी यूज नहीं होंगे। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, स्ट्रेस का यूज कहाँ नहीं होगा। स्ट्रेस का यूज जहाँ सिंगल साउंड आएगी हमारे किसी वर्ड में वहाँ स्ट्रेस का यूज नहीं होगा। उसके बाद है ह्यूज, क्या है ये? ह्यूज, ह, ह और फिर यू, य और उ, य और उ। य के लिए हम जे लगाते हैं, य और यू। फिर है ज, ज के लिए हमने क्या लगाया? ज के लिए डी, ग के लिए तो जी होता है, ज के लिए ये साउंड लगेगा हमारा। जहाँ पर जी है जो वो ज की साउंड देगा तो हम डी और थ्री वाली साउंड लगाएंगे, पर जहाँ एस जे की साउंड देगा वहाँ पर जेड लगाएंगे। तो ये चीज़ याद रखनी है। तो ये है हमारा ह्यूज। अब देखिए यहाँ भी कितनी है साउंड, एक ही साउंड है ऊ की, तो यहाँ भी स्ट्रेस नहीं लगेगा। उसके बाद देखिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट वर्ड है, आ चुका है हमारा। फिर आया हमारा लास्ट में नून, नून, तो ऊ की साउंड है यहाँ पर न, और फिर ऊ, बड़ा वाला ऊ, फिर न, नून, मोस्ट इम्पोर्टेंट नून। तो यहाँ भी स्ट्रेस नहीं लगेगा क्योंकि हमारे पास सिंगल साउंड है। तो I hope आपको ये Primary Stress भी लगाने का पता चल ही गया होगा अब तो। और जो हम चेंज करते हैं तो इनको कन्वर्ट करते हैं फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन में तो कैसे करते हैं। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.